हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं बबीता आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो देखिए, आज बनाने वाले हैं हम मोमोज़। तो इसके लिए मैंने देखिए सोयाबीन का बुरादा ले लिया है, ये दरदरा पिसा हुआ होता है। तो ये बहुत ही आसानी से इसको, इसके मोमोज़ बना सकते हैं, क्योंकि ये पिसा हुआ होता है तो हमें पीसने की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पर देखिए मैंने गर्म पानी कर, करा हुआ था, गर्म पानी ले लिया है और जो भी बुरादा है सोयाबीन का वो मैं इसमें डाल देती हूँ। तो देखिए ये पानी कितनी जल्दी से इसने खुशक किया है और ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। अच्छी तरह से मैं इसको दस मिनट के लिए रखने वाली हूँ। दस क्या थोड़ी सी देर में ये फूल के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर तीखी चटपटी चटनी बनाने के लिए कुछ लहसुन की कलियाँ और देखिए दो ये मीडियम साइज़ की प्याज ले ली हैं और बारीक बारीक इसको काट के डालना है और अच्छे से चटपटी हमें चटनी तैयार करनी है मोमोज़ की बढ़िया करके। तो यहाँ पर मैंने देखिए सात से आठ ये लाल तीखी मिर्च ले ली है सूखी और अमचूर पाउडर डालने वाली हूँ यहाँ पर और नमक मैं बाद में डालने वाली हूँ, आप पहले भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने चटनी को पीस लिया है, अब अच्छी तरह से फूल चुका है ये, थोड़ा सा दबा दबा कर इसका पानी निकाल कर सोयाबीन के बुरादे को बाहर निकाल लेते हैं। देखिए पहले वीडियो में मैंने बनाया था तो पहले मैंने सोयाबीन का जो साबुत थी उसका बनाया था। अब देखिए एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने अच्छी तरह से बारीक काट लिया है और ये तीन से चार हरी मिर्च है, इनको भी मैंने काट लिया बारीक। तो यहाँ पर मिर्च और प्याज को काट लिया है और देखिए कुछ लहसुन की कलियाँ, इनको भी बारीक बारीक काटना है। जितना बारीक हम इसको काटेंगे, जो हमारा मोमोज़ का मसाला है बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। तो यहाँ पर छोड़ते हैं तेल, गर्म हो चुका है। तो एक चम्मच मैंने जीरा ऐड किया है इसमें और बारीक कटी हुई प्याज हल्का सा चलाना है। उसके बाद ऐड करनी है इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च, मैं इनको भी ऐड कर देती हूँ और अच्छे से चलाकर इसको फ्राई करना है। और देखिए इसको मिलाकर अच्छे से चलाना है। ज़्यादा जब जब प्याज वगैरह उसको ज़्यादा हम नहीं फ्राई करेंगे, ज़्यादा जलेगी तो अच्छी नहीं लगेगी। और यहाँ स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिए मैंने और लाल तीखी मिर्च। तो यहाँ पर मसाला मैंने डाल दिया है, गरम मसाला। अच्छे से इसको चलाना है, अच्छी तरह से थोड़ा सा मिलाना है। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ ये सोया सॉस। इससे जो है बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाता है। ना हो तो कोई बात नहीं, ऐसे भी बना सकते हैं, पर हो तो ज़रूर डालें क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगता है इसको डालने से। तो देखिए देखिए यहाँ पर मसाला हमारा तैयार हो चुका है। तो देखिए मैंने चटनी में नमक नहीं डाली थी, अब मैं इसको थोड़ा सा नमक डालकर अच्छे से मिलाकर रखने वाली हूँ। तो बहुत अच्छी हमारी ये चटनी तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए 500 ग्राम मैंने मैदा का इस्तेमाल कर रही हूँ। और जब 500 ग्राम ही मैंने ये सोया, जो सोयाबीन की का बुरादा था, आधा किलो था वो भी, और यहाँ पर आधा किलो मैदा में मैंने थोड़ी सी एक चम्मच भर के नमक डाली है। और यहाँ पर तीन से चार छोटी चम्मच मैं तेल का इस्तेमाल करने वाली हूँ। अच्छे से मिलाना है और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका अच्छा सा डो तैयार करना है। ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है, थोड़ा सॉफ्ट डो डो ही हमें बनाना है। ज़्यादा पतला भी नहीं रहने देना है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं रहने देना है। तो देखिए यहाँ पर बढ़िया करके मैंने ये डो को तैयार कर लिया है। अब थोड़ा सा इस पर तेल का हाथ लगाकर इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। क्या होता है, मैदा बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी, इसमें बहुत अच्छे से लोच आ जाएगा। तो देखिए मैदा भी तैयार हो चुकी है। अब थोड़ा सा आटा हम नीचे डालते हैं, बनाते हैं एक रोल और छोटी छोटी लोई के हिसाब से हम इसको काट लेते हैं। छोटी छोटी लोइयाँ बिल्कुल एक साइज़ की होनी चाहिए, ना बड़ी हों मोमोस ना छोटे हों। तो यहाँ पर देखिए बेलनी शुरू कर दिया है मैंने। तो देखिए इससे बड़ी लोई नहीं बनाऊंगी मैं, और अच्छे से मसाला भर के इसमें, और जो भी शेप आप देना चाहें, लंबे बनाना चाहें मोमोस, गोल बनाना चाहें, वो इस उस हिसाब से आप इसकी शेप दे सकते हैं। तो देखिए एक मोमोस बना दिया मैंने ये, इसी तरह से मैं दूसरा बनाने वाली हूँ। और जो ये मसाला है आप अपने हिसाब से भर सकते हैं, ज़्यादा कम अपने हिसाब से कर सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं, बड़े भी बना सकते हैं। मीडियम के साइज, मीडियम साइज़ के हों तो बहुत ही अच्छा है। तो देखिए मैंने ज़्यादा बड़े भी नहीं बनाए, ज़्यादा छोटे भी नहीं बनाए हैं। इसी तरह से सारे मोमोस मैंने बना लिए हैं। और देखिए कढ़ाई रख दी है मैंने, और कढ़ाई के ऊपर मैंने ये जाली रख दी है अपनी देसी जुगाड़, जो जालियाँ होती हैं घर में नॉर्मली। तो ये यहाँ पर मैंने मोमोस लगा दिए हैं। थोड़े से दूर रखें क्योंकि आपस में मैदा है, आपस में चिपके नहीं, तो थोड़ा सा गैप बनाकर ही रखना है मोमोस को। तो यहाँ पर देखिए पानी खोल चुका है, गर्म हो चुका है। उसके बाद ये मैंने सारे मोमोस लगा दिए हैं। आपके पास अगर मोमोस बनाने का जो बर्तन होता है वो हो तो उसका इस्तेमाल करें। और अच्छे से तरह से ढक दिया है मैंने दस मिनट के लिए। देखते हैं दस से ग्यारह मिनट हो चुके हैं तो मोमोस हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। तो आप चाहें तो इनको फ्राई भी कर सकते हैं, फ्राई करके भी अच्छे लगते हैं। कुछ लोग नहीं पसंद करते कच्चा खाना क्योंकि कहते हैं मैदा नुकसान देती है, तो कभी-कभी खाएं तो उसमें कुछ नहीं होता। तो देखिए निकाल लिए हैं मैंने ये सारे मोमोस और लगाते हैं इन्हें सर्विंग प्लेट में। तो यहाँ पर मैंने टमाटो सॉस और लाल चटपटी चटनी और प्याज के साथ इनको सर्व किया है, क्योंकि प्याज वगैरह खट्टी मीठी चटनी हो तो बहुत ही अच्छे लगते हैं ये मोमोस। तो देखिए अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरी तरह से मोमोस बनाना।
तो देखिए, तैयार हैं हमारे बिल्कुल दुकान जैसे मोमोज़। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह से मोमोज़ बनाना। तो दिखाती हूँ मैं आपको। तो देखिए, ये चटनी खट्टी और ये चटपटी और ये प्याज। तो आइए दिखाते हैं हम एक मोमोज़ तोड़कर आपको। देखिए, ज़्यादा मोटी भी नहीं बेली है हमने पूड़ी मोमोज़ की, जितनी पतली हो सके इतनी बारीक इसको बेलें। मैं दिखाती हूँ आपको।